हिंदू कैलेंडर में आश्विन अमावस्या एक शुभ दिन माना जाता है, क्योंकि यह पितृपक्ष की अवधि के अंत का प्रतीक है। इस दिन लोग पूजा पाठ कर अपने पूर्वजों को श्रद्धांजलि देते हैं। इस दिन दान करने से दिवंगत आत्माओं को शांति मिलती है। अश्विन अमावस्या भारत में त्योहारों की शुरुआत का प्रतीक मानी जाती है। अश्विनी अमावस्या को सर्वपितृ अमावस्या क्यों कहते हैं? भारतीय संस्कृति में श्राद्ध को महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि इस दिन लोग अपने पूर्वजों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। हिंदू पौराणिक कथाओं में ये कहा जाता है कि अपने पूर्वजों का सम्मान करना मृत्यु के बाद शांति के लिए महत्वपूर्ण होता है। इसके अलावा जिन पूर्वजों ने शांति प्राप्त नहीं की है, वे अपने वंशजों को श्राप दे सकते हैं, जो उनके जीवन को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। इसलिए आश्विन अमावस्या पर अनुष्ठान और पूजा करने से पितृ दोष को कम करने में मदद मिलती है। प्राचीन हिंदू ग्रंथों के अनुसार पितृपक्ष की अवधि तब होती है जब पूर्वजों की आत्माएं पृथ्वी पर आती हैं। आश्विन अमावस्या इस अवधि के अंत का प्रतीक है और सर्वपितृ श्राद्ध अनुष्ठान करने के लिए एक महत्वपूर्ण दिन माना जाता है। सर्वपितृ श्राद्ध के दौरान लोग अपने पूर्वजों को भोजन, जल और अन्य वस्तुएं अर्पित करते हैं। वे तर्पण भी करते हैं, जो पूर्वजों को जल चढ़ाने की क्रिया है। यह अनुष्ठान दिवंगत आत्माओं को शांत करने और उनका आशीर्वाद पाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा ज्ञात और अज्ञात पितरों के पूजन के लिए आश्विन अमावस्या का दिन बड़ा ही शुभ माना जाता है। यही कारण है कि इसे सर्वपितृजनी अमावस्या और महालय विसर्जन के नाम से भी जाना जाता है। इस अमावस्या का श्राद्ध कर्म के साथ साथ तांत्रिक दृष्टिकोण में भी अधिक महत्व होता है। साथ ही इस अमावस्या के समाप्त होने पर अगले दिन से शारदीय नवरात्र प्रारंभ हो जाते हैं। इसमें मां दुर्गा के विभिन्न रूपों की पूजा की जाती है। अश्विनी अमावस्या पर किसकी पूजा करने से मिलता है लाभ? हिंदू धर्म में अश्विनी अमावस्या को पितृपक्ष की शुरुआत के रूप में जाना जाता है और इस दिन अपने पूर्वजों की पूजा करने से व्यक्ति को पितृदोष से राहत मिलती है। इस दिन अपने पूर्वजों का श्राद्ध करने से मनुष्य को धन, स्वास्थ्य, वैभव, समृद्धि और संतान की प्राप्ति होती है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा। अश्विनी अमावस्या के दिन भगवान विष्णु और देवी महालक्ष्मी की पूजा की जाती है। भगवान विष्णु की पूजा करने से जातक को भविष्य में सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं, क्योंकि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जातक को धन और स्वस्थ जीवन प्रदान करते हैं। भगवान विष्णु की पूजा करने से विवाह, नौकरी, धन और स्वास्थ्य समस्याओं से मुक्ति मिलती है। इस दिन महालक्ष्मी जी की पूजा करने से जातक के जीवन में धन और समृद्धि आती है। देवी लक्ष्मी की अमावस्या के दिन पूजा करने से जातक को नई संपत्ति भी प्राप्त हो सकती है। साथ ही महालक्ष्मी जी की पूजा करने से व्यक्ति के घर में सुख शांति का वातावरण बना रहता है। इसके अलावा इस दिन पितृ देवों की पूजा की जाती है। पितृ देवों की पूजा करने से पूर्वजों को संतुष्टि मिलती है और वे अपने संतानों के जीवन में सुख और समृद्धि की कामना करते हैं। पितृ देवों की पूजा से वंश के अनुयायी धन और सुख की प्राप्ति करते हैं।
इस दिन पूजा के दौरान कई धार्मिक कार्य भी किए जाते हैं, जैसे दान पुण्य, हवन आदि। इन कार्यों से व्यक्ति अपने भविष्य में समृद्धि, संतान और भगवान के आशीर्वाद को प्राप्त करता है। हिंदू धर्म में इस दिन की पूजा का अधिक महत्व होता है, क्योंकि जो भी जातक इस दिन अपने पितरों, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करता है तो उसे जीवन में कभी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। साथ ही अमावस्या तिथि पर पूजा के दौरान लोग भगवान से अपनी खुशियों की प्रार्थना और अपने पूर्वजों को याद करते हैं।